हेलो एवरीवन, जय हिंद जय भारत। एनडीए मैथ्स का पेपर हो चुका है, पेपर मेरे पास आ गया है और पेपर को जब देखा मैंने तो जो मुझे फील आया वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कितना कैसा Difficulty Level है इस पेपर का, क्या कट ऑफ जा सकता है, number of easiest question, simple question, tough, two और थ्री स्टेप क्वेश्चन। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि ये जो पेपर है, इस पेपर का फील अगर हम पिछले पेपर से कंपेयर करें तो पिछले पेपर जैसा नहीं है, कुछ नया है। दूसरा, ये पेपर फील करने में थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है कंपैरेटिवली अगर हम लास्ट ईयर के पेपर से कंपेयर करें तो। बट इस पेपर में सिंपल क्वेश्चन और कुछ लेंथी क्वेश्चन भी छुपे हुए हैं। मतलब इस पेपर में कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपका काफी टाइम कंज्यूम कर सकते हैं। और अगर याद हो तो आपको ऑल द बेस्ट मैसेज में मैंने एक बात बोली थी कि अगर आपका सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चंस राइट है तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं, और अगर selection of score, selection of question अगर आपका प्रॉपर नहीं है तो इस पेपर में स्कोर करना डिफिकल्ट हो सकता था। ये पेपर ऐसा ही है। तो इस पेपर में अगर हम देखें तो करीब करीब मैं आपको, आ, फाइव ओ क्लॉक पे इसका लाइव एनालिसिस भी दूंगा। फाइव ओ क्लॉक इसलिए कि दूसरा पेपर खत्म हो जाएगा। ये केवल ये इसलिए डिस्कशन मैंने अभी cut off difficulty level discuss कर रहा हूं मैथ्स का, क्योंकि कुछ पेरेंट्स के फोन आए, क्योंकि बच्चे पेपर देने जाते हैं तो पेरेंट्स मुझसे अक्सर पूछते हैं कि सर पेपर कैसा था, क्या लगता है आपको, तो इसलिए मैंने ये सेशन अभी लिया। बाकी जब आप जीएटी का पेपर देख के आ जाएंगे तो उसके बाद मैं कंप्लीट लाइव सेशन लूंगा। तो अगर मैं इस पेपर को देखूं तो इस पेपर में थे क्वेश्चन, नो डाउट कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो कि आपका अच्छा खासा टाइम किल कर सकते थे अगर आपके पास उसकी सॉल्विंग अप्रोच सही नहीं। यानी जो क्वेश्चन टाइम किल कर रहे हैं अगर उनको आपने प्रॉपर तरीके से किया है, सिंपल अप्रोच से किया है, तो वो क्वेश्चन इजीली हो सकता था। अगर आपको वो टेक्निक नहीं पता या आप उलझ गए तो इस पेपर में स्कोर करना मुश्किल होगा। यानी अगर इस पेपर की ओवरऑल हम बात करें तो इस पेपर में अगर कोई स्टूडेंट 150 प्लस स्कोर कर रहा है, यानी बहुत अच्छा स्कोर कर रहा है, कट ऑफ की बात करूं तो अभी जीएटी जब आ जाएगा तो और क्लियर हो जाएगा कि दोनों मिला के क्या होगा, पर 30-30% देखें तो 90 नंबर तो इसमें हर बच्चे को लाना ही है। पर फिर भी मुझे लगता है इस पेपर में 130 से 180 के बीच में स्कोर बनाया जा सकता था अगर प्रॉपर सिलेक्शन ऑफ क्वेश्चन हो। अगर प्रॉपर सिलेक्शन क्वेश्चंस के नहीं किए या कुछ लेंथी क्वेश्चन में कोई बच्चा उलझ गया तो स्कोर कम भी जा सकता है। तो इस पेपर का नेचर वाइज देखें तो अच्छा है। देखिए बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन जो सिंपल मिले हैं, कई सारे क्वेश्चन, बस बीच बीच में कुछ टफ क्वेश्चन आए और अगर आप लाइन से कर रहे हैं क्वेश्चन को तो आपको पेपर में आप उलझ सकते हैं। तो मैंने आपको हमेशा एक चीज बोली है कि जहां आपको लगे वन इज टू वन का भी रेशियो रख के चलते तो आप स्कोर कर सकते थे। इसका मतलब इस पेपर में अगर किसी ने प्रॉपर सिलेक्शन के साथ ये पेपर सॉल्व किया है तो मैं श्योर हूं कि उसके 150 से 200 के आसपास स्कोर होना चाहिए, 200 प्लस भी हो सकता है। पर अगर किसी ने प्रॉपर टेक्निक के साथ सॉल्व नहीं किया है, कहीं पे कोई मिस्टेक कर दी है तो स्कोर कम भी हो सकता है। पेपर ऐसा ही है, पर घबराने की बात नहीं है क्योंकि ये पेपर ऐसा है तो मैं आपको बता सकता हूं कि अगर आप 100 प्लस, 120 प्लस, 130 प्लस कर रहे हैं तो अच्छा स्कोर है, बाकी सब जीएटी के बाद डिपेंड करेगा। तो फाइव ओ क्लॉक पे जब मैं लाइव सेशन के साथ आपको फिर मिलूंगा तो इस पेपर के कंप्लीट हर क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा, हर क्वेश्चन की टेक्निक्स बताऊंगा। करीब करीब इसमें 30 क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप देखते ही कर सकते हैं, यानी mental round question, 1 step, 2 step question, 3 और 4 स्टेप क्वेश्चंस को मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा। तो ये पेपर जिन्होंने पेपर दिया उनके लिए तो एनालिसिस काम का है ही, पर जो लोग फर्स्ट टाइम या नेक्स्ट टाइम अप्रैल वाला अटेम्प्ट देने वाले हैं उनके लिए मेरे पेपर एनालिसिस भी बहुत यूजफुल होंगे कि वो मिस्टेक्स या वो चीजें समझनी है अभी से कि हम कहां कहां पर क्या चीज करें, कहां नहीं करें। तो ये पेपर अगर देखें तो पिछले पेपर के कंपेयर में हम थोड़ा सा हायर मान सकते हैं, बहुत ही थोड़ा स्लाइडली। तो Difficulty Level बहुत ज्यादा नहीं है पर कम भी नहीं है, और एकदम से देख के अगर कोई पैनिक हो गया तो पेपर बिगाड़ सकता है। तो थोड़ा पीस माइंड से करने वाला पेपर था, जैसे मैंने बोला था कि सारी चीजें इस बात पर डिपेंड करती है आप कितने पीस माइंड से हैं। तो अगर आपने पीस माइंड से पेपर सॉल्व किया होगा तो मैं बिल्कुल श्योर हूं कि आपने इसमें अच्छा परफॉर्म किया होगा। बाकी जीएटी के पेपर के बाद हम दोनों पेपर के साथ डिस्कशन करेंगे, मैथ्स और जीएटी दोनों पेपर। फाइव ओ क्लॉक पे डिफेंस चैनल पे आपको इस पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन मिलेगा और मैं सॉल्यूशन में आपको बताऊंगा कि किस तरह के क्वेश्चंस को आपको पहले राउंड में करना था, किस तरह के क्वेश्चन को सेकंड और थर्ड राउंड में करना था और कौन से क्वेश्चन थे जो टाइम कंज्यूम कर रहे थे। मैं श्योर हूं कि आप जब मेरे साथ पेपर एनालिसिस देखेंगे तो आप बहुत सारी नई चीजें लर्न करेंगे, एनालिसिस और भी मिलेंगे आपको, पर जब मेरे साथ आप देखोगे तो आपका अप्रोच थोड़ा सा अलग समझ में आएगा कि हम कहां पर क्या चीज लैक कर रहे हैं, कहां पर किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि बहुत छोटी छोटी बातों का ध्यान रखने से ही एनडीए में आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। चलिए, thank you, all the best, जय हिंद। आई होप आप लोगों का सभी का अच्छा गया होगा। बाकी इसके स्कोर्स को लेके आप बहुत ज्यादा पैनिक मत होइए। अगर आप 120, 130 भी स्कोर कर रहे हैं तो अच्छा है, बस थोड़ा सा जीएटी पे लोड बढ़ेगा, पर जीएटी के पेपर से हमें पता चल जाएगा कि ओवरऑल कट ऑफ क्या जाएगा। तो चलिए फाइव ओ क्लॉक पे फिर से मिलते हैं डिफेंस चैनल पे कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ with logic. Thank you and जय हिंद।